इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि दोस्तों आज मैंने उन सारे क्वेश्चंस को डिज़ाइन कर दिया है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2019 का पेपर और 2022 का पेपर, इनके इसमें जो पूछे गए हैं क्वेश्चंस उनको भी आज मैं आप सभी स्टूडेंट के सामने प्रदर्शित करने वाला हूं। बस आप दोस्तों इतनी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार की हेल्पफुल वीडियो मैं आप सभी स्टूडेंट के सामने लेकर आता रहूँगा, है ना। ज़्यादा बात नहीं करता हूँ, फटाफट अंदाज में इस वीडियो की शुरुआत करता हूँ और इस वीडियो की शुरुआत बहुत ज़बरदस्त लाइन से करता हूँ कि चलता रहूँगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊँगा, या तो मंजिल मिल जाएगी या एक अच्छा मुसाफिर बन जाऊँगा, या तो मंजिल मिल जाएगी या एक अच्छा मुसाफिर बन जाऊँगा। दोस्तों पहला क्वेश्चन गया आपकी स्क्रीन पर। अब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तथा संयोजक कोश विन्यास की परिभाषा एवं उनके बीच अंतर की जगह विन्यास, आप यहाँ पर जैसे इलेक्ट्रॉन को भरने का क्रम को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहते हैं, इस चीज़ को आप सभी स्टूडेंट्स जानते हैं। मान लेते हैं फास्फोरस का जो परमाणु क्रमांक होता है वो 15 होता है, ठीक है। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे 2 8 5 आ जाएगा, क्लियर। अगर हम इसका संयोजक कोश की बात करें, जैसे यहाँ पर one S two, two S two, two P six, three S two, three P three आ जाएगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जब इलेक्ट्रॉन एल से के कोश में जाता है तो ऊर्जा का क्या करता है, ऊर्जा को शोषित करता है। इस चीज़ को दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स याद रखेंगे, है ना। उसके बाद में यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन, आवर्त सारणी में तत्वों का वर्गीकरण एस पी डी एफ वर्ग में रखने का क्या आधार, क्या आधार तथा लाभ है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने इसको बताया है, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कराया है दो आठ एक, one S two, two S two, two P six, three S one, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर V S E P R सिद्धांत का उपयोग करते हुए निम्न अणुओं के आकार लिखिए। यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट्स देखते हैं, देखिए यहाँ पर H is equals to one upon two valence E, E पे minus of central atom plus करेंगे इसमें univalent, univalent atom plus minus charge, ठीक है। तो यहाँ पर one upon two, two plus two plus zero करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आ जाएगा टू। I hope दोस्तों ये क्वेश्चंस भी आपको समझ आ गया। उसके बाद में यहाँ पर S I C L four का निकालेंगे, H is equals to one upon two, four plus four plus zero, यहाँ से आ जाएगा इसका फोर, यानी फाइव एस थ्री में आ जाएगा, फाइव पी थ्री में आ जाएगा, है ना। मैं आशा करता हूँ दोस्तों ये ये क्वेश्चंस आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद में एल पी जी का मुख्य अवयव क्या है, प्रोपेन है, इस चीज़ को याद रखेंगे। इसका, इसका सूत्र C H three, C H two, C H three आ जाएगा। उसके बाद में निम्न में कौन सी बायोगैस है, तो इस चीज़ को याद रखेंगे आप, प्राकृतिक गैस है ना। उसके बाद में ब्राकिश जल के शुद्धिकरण के लिए उपयोग होता है विपरीत परासरण विधि से, है ना। उसके बाद में I U P S C नामकरण लिखिएगा, H two C single bond C H single bond C H double bond C H single bond C H single double bond C H two, इसको आप लिख देंगे हेक्सा वन थ्री फाइव ट्राइन आ जाएगा, है ना। उसके बाद में दोस्तों अगर मैं बात करूं यहाँ पर भारत जल की गुणवत्ता मानक लिख मानक स्वास्थ्य संगठन के अनुसार क्या है, तो यहाँ पर आ जाएगा I S एक दस हज़ार पाँच सौ आ जाएगा। इस चीज़ को आप याद रखेंगे दोस्तों, दो हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे में और दो हज़ार ग्यारह में क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सलीन जल में लोहे पर जंग साधारण जल की अपेक्षा शीघ्र लगती है, क्यों? इसका आंसर सुनिएगा, जिसके पास ज़्यादा आयन होंगे वहाँ पर लोहे पर जंग लगने के चांस ज़्यादा होंगे। इस चीज़ को आप सभी स्टूडेंट्स याद रखेंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एक विद्युत रासायनिक सेल में साल्ट ब्रिज का क्या, साल्ट ब्रिज का क्या अर्थ होता है यह बताना है। किसी भी विद्युत रासायनिक सेल के अंदर अगर कोई लवण सेतु होगा तो वे इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन को नियंत्रित, नियंत्रित करेगा। लवण सेतु दोनों इलेक्-, दोनों इलेक्ट्रोडों पर ए स्पष्ट से अधिक आवेश को एकत्रित नहीं होने देता है, है ना। बिल्कुल आवश्यकता से, आवश्यकता से आ, आ, अधिक आवेश को एकत्रित नहीं होने देता है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं 2022 में क्वेश्चन जो पूछे गए थे। परमाणु क्रमांक 24 वाले एक परमाणु में उसकी निम्नतम ऊर्जा अवस्था में डी इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one, four, three D five. तो यहाँ पर अतः इलेक्ट्रॉनों की संख्या थ्री डी फाइव होगी, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P six, three S two है। आवर्त सारणी में इसका समा, इसका स्थान क्या होगा ये बताना है। देखिए दोस्तों हमें क्या करना है, एक दो और दो चार, दो छः, छः और छः बारह, यानी बारह का हमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करना है तो दो आठ दो आ जाएगा। अब दोस्तों एक पहला आवर्त, दूसरा, तीसरा, यानी तीसरे आवर्त का तत्व है और दूसरे वर्ग का अंतिम, ए, अंतिम देखने अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है वो क्या होगा, वो इसके वर्गों की संख्या होगी। तो यह तीसरे आवर्त तथा दूसरे वर्ग का तत्व है, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। उसके बाद में ऑक्सीजन अणु अनुचुंबकीय क्यों, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इसका हमने क्या किया है, अब इसमें दोस्तों यहाँ पर इसका रीजन ये लिखना है क्योंकि इले-, इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने में अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या विषम होती है 12 तथा 6 को छोड़ करके, इस चीज़ को आप सभी स्टूडेंट्स याद रखेंगे। उसके बाद में चौथा क्वेश्चन, निकाय केंद्रित घनीय व्यवस्था में एकक, एकक सेलों की संख्या लिखिएगा। निकाय केंद्रित घनीय संरचना में परमाणु प्रति इकाई cell is equal to eight into one upon eight plus one into one two होती है। इस चीज़ को दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स याद रखेंगे, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उदासीनीकरण अंक क्या है? एक ग्राम तेल को उदासीनी करने के लिए आवश्यक क्षार का संख्यात्मक मान तेल में जितना अधिक अम्ल उपस्थित होगा उदासीनीकरण अंक उतना ही अधिक होगा। इस चीज़ को आप परिभाषित कर देंगे। सीटेन संख्या को परिभाषित कीजिएगा। सीटेन संख्या डीजल ईंधन की गुणवत्ता या प्रदर्शन का माप है। सीटेन संख्या जितनी अधिक होती है वाहन में ईंधन के ईंधन का दहन उतना ही बेहतर होता है। इस चीज़ को भी दोस्तों आप परिभाषित कर सकते हैं। उसके बाद में कास्टिक प्रभाव को दूर करने के लिए यहाँ पर डैश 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 छोड़ा गया था, कास्टिक सोडे का उपयोग करते हैं, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। तापानुशीतन प्रक्रम से आप क्या समझते हैं? कांच की वस्तु बनाते समय अचानक ठंडा करने पर वे टूटते हैं। टूटने से बचाने के लिए उन्हें धीरे धीरे ठंडा किया जाता है, जिसे वस्तु तैयार प्राप्त होती है। उसके बाद प्रीडीन एक विषम चक्रीय यौगिक के डैश डैश यहाँ पर छोड़ा गया था, है ना। उसके बाद में यहाँ पर टेट्राफ्लोरो टेट्राफ्लोरोएथिलीन बहुलीकरण पर यहाँ पर लिखा हुआ है ऑक्टाफ्लोरोसाइक्लोब्यूटेन देता है, है ना। उसके बाद में ब्यू ब्यूना S comma P A N comma P V C तथा बेकेलाइट को समबहुलक या तथा सहबहुलक में बांटिएगा। देखिए समबहुलक लेफ्ट साइड और सहबहुलक right side. P V C P N समबहुलक है और यहाँ पर ब्यूना ब्यूना एस तथा बेकेलाइट बहुलक है। इस चीज़ को दोस्तों आप यहाँ पर बांट सकते हैं इसको। उसके बाद में यहाँ पर द्विवंशी क्वांटम संख्या क्या है, द्वितीय क्वांटम संख्या L is equals to three के लिए सभी संभव चुंबकीय क्वांटम संख्याओं के मान लिखिएगा। वेरी आसान दोस्तों, द्वितीय क्वांटम संख्या क्या होती है, ये इलेक्ट्रॉन के उपकोष की जानकारी देती है और इसे हम एल से प्रदर्शित करते हैं। इसका, इसमें जीरो से एन माइनस वन तक कुछ भी होता है, यानी इसमें एल का मान है ना, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। L is equals to zero one two three, तो एल का मान जीरो पर चुंबकीय क्वांटम संख्या का मान m is equals to zero हो जाएगा। एल का मान वन पर चुंबकीय क्वांटम संख्या यानी एम का मान one comma two comma minus one. L is equals to two पर एम का मान two comma one zero comma minus one minus two, यानी टू से लेके माइनस टू तक। उसके बाद में L is equals to three पर एम का मान थ्री से लेके माइनस थ्री तक हो जाएगा। इस चीज़ को आप याद रखेंगे, यानी या तो three two one zero minus one minus two minus three कुछ भी हो सकता है, इस चीज़ को आप याद रखेंगे, है ना। उसके बाद में संक्रमण तत्व के चार लक्षण लिखो। परिवर्ती ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाते हैं, उत्प्रेरक गुण दर्शाते हैं, रंगीन यौगिक बनाते हैं, अनुचुंबकीय लक्षण दर्शाते हैं। ये सारी चीज़ें आप दोस्तों याद कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर प्लास्टिक क्या है, थर्मोप्लास्टिक तथा थर्मोसेटिंग प्लास्टिक में अंतर बताओ। तो थर्मो, थर्मोप्लास्टिक लेफ्ट साइड और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक लेफ्ट साइड, यहाँ पर दोस्तों इसको आप परिभाषित कर सकते हैं, है ना। यहाँ पर इसके अंतर स्पष्ट कर सकते हैं, लेफ्ट साइड थर्मो, थर्मोप्लास्टिक और राइट साइड थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, बहुत आसान है। उसके बाद में यहाँ पर प्लास्टिक क्या होता है, इस चीज़ को भी आप परिभाषित कर सकते हैं। बहुलीकरण क्या है, इसकी क्रिया को समझाइएगा, बहुत आसान है दोस्तों, इस चीज़ को भी यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, ना। मैं अगर सारा पढ़कर सुनाऊँ तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, मैं इसको देख लीजिएगा ताकि आपका माइंड हल्का हो जाए। फिर उसके बाद में मैं पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दूंगा और उसके बाद में आप उससे अच्छे तरीके से कर लेना, है ना। नाइलॉन सिक्स एक पॉलीएमाइड है, नाइलॉन सिक्स क्या है इसके बारे में आप लिख देंगे, है ना। इसका सूत्र भी यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके बाद में इसका उपयोग कहाँ पर होता है, उपयोग यहाँ पर टायर कॉर्ड बनाने में, रस्सी बनाने में, कपड़ा बनाने में और पॉलीएमाइड। पॉलीएमाइड क्या होता है, इन्हें सामान्य नाइलॉन भी कहते हैं। इस चीज़ को भी दोस्तों आप पढ़ करके अच्छे तरीके से अपना प्रदर्शन कर सकते हैं एग्जाम में। उसके बाद में नाइलॉन सिक्स सिक्स क्या होता है इसके बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, है ना। उसके बाद में उपयोग क्या है, इसके उपयोग भी लिखे हुए हैं, है ना। इसका फॉर्मूला भी लिखा हुआ है। उसके बाद में नौ पीवीसी से आप क्या समझते हैं इसके बारे में दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है, इसका उपयोग भी यहाँ पर लिखे हुए हैं, इस चीज़ को आप याद कर सकते हैं, है ना। संक्षारण से आप क्या समझते हैं, फाइव मार्क्स में पिछली बार भी पूछा गया था दोस्तों। इसको, इसको कैसे दूर कर सकते हैं, तो बहुत आसान है दोस्तों, यहाँ पर इजीली आप इसको पढ़ सकते हैं आसान तरीके से, है ना।
विद्युत अपघटनी सेल तथा गैल्वेनी सेल में अंतर बताओ, तो आप इजीली दोस्तों यहाँ पर बता सकते हैं, है ना। उसके बाद में अगर मैं बात करूँ यहाँ पर स्नेह किसे कहते हैं, इसकी विशेषता बताओ, तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है। उसके बाद में स्नेह की आवश्यकताएं भी यहाँ पर लिखी हुई हैं, है ना दोस्तों, पढ़ सकते हैं आप इजीली। उसके बाद में नर्नस्ट समीकरण जो कि E is equals to E zero minus two point तीन सौ तीन R T upon N F into log one upon M की पावर एन टी होता है, इस चीज़ को दोस्तों आप याद रखेंगे, है ना। उसके बाद में एन प्लस एल का नियम यानी परमाणु कक्षकों में इलेक्ट्रॉन के भरने का क्रम के लिए निम्न नियम दिए गए हैं। इलेक्ट्रॉन पहले उस उपकोष में भरेगा जहां एन प्लस एल का मान कम होता है। आप इजीली दोस्तों यहां से इसको देख करके बहुत आसान लैंग्वेज में लिखा हुआ है, समझ सकते हैं, है ना। उसके बाद में यहाँ पर डाल्टन के परमाणुवाद को आप इजीली पढ़ सकते हैं, सारी चीज़ें को और आस-, आसान तरीके से, है ना। उसके बाद में कैथोड तथा एनोड किरणें भी आप इजीली पढ़ सकते हैं। कैथोड किरणें क्या होती हैं, कैथोड किरणों के गुण यहाँ पर आप इजीली पढ़ सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एनोड किरणें क्या होती हैं, एनोड किरणों के गुण आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, है ना। उसके बाद में यहाँ पर रदरफोर्ड क्या, रदरफोर्ड का नाभिकीय पर-, परमाणु प्रारूप भी आप यहाँ पर इजीली पढ़ सकते हैं। अल्फा कणों की बौछार कर, कराई थी इसने। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हाँ रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमियाँ भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। बहुत ये बहुत इंपॉर्टेंट है सारी चीज़ें। नील्स बोर का परमाणु मॉडल भी बहुत आसान है, आप इजीली इनके चार पांच पॉइंट को आसान तरीके से पढ़ सकते हैं, है ना। उसके बाद में यहाँ पर हुंड का नेम बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को भी आप परिभाषित कर सकते हैं इजीली। उसके बाद में दोस्तों अफबाऊ का नेम भी आप इजीली ज्ञात कर सकते हैं, बहुत आसान है ये भी, है ना। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर पाउली का अपवर्जन नेम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को भी आप अच्छे तरीके से कर सकते हैं। क्वांटम संख्याएं क्या होती हैं, मुख्य क्वांटम संख्या, द्विगुणित क्वांटम संख्या, चुंबकीय क्वांटम संख्या और चक्रण क्वांटम संख्या, इसको भी चारों को पढ़ लीजिएगा, आएगा ही आएगा इसमें से, है ना। संयोजकता क्या होती है, वैलेंसी, इस ये भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए, है ना। उसके बाद में यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण एवं उनकी संयोजकता, इसको भी पढ़ लेंगे आप, है ना। विद्युत संयोजकता यानी इलेक्ट्रोवैलेंसी क्या होता है, इसके बारे में आप यहाँ से पढ़ेंगे तो इजीली दोस्तों आप आराम से इसको समझ सकते हैं। सह संयोजकता क्या होती है यानी कोवैलेंसी, इसके बारे में आप पढ़ेंगे और यहाँ से इसका भी आंसर दे सकते हैं उदाहरण सहित, है ना। उसके बाद में उपसह संयोजी यौगिकों के लक्षण, है ना, और सह संयोजी यौगिकों के लक्षण भी आप इजीली यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद में विद्युत संयोजी यौगिकों के लक्षण भी आप यहाँ पर इसको भी आराम से कर सकते हैं। उसके बाद में द्रव्य की अवस्था क्या होती है, इस चीज़ को भी आप दोस्तों यहाँ पर अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं और इस अपना अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। द्रव अवस्था क्या होती है, गैस अवस्था पढ़ सकते हैं, है ना, इसको इंग्लिश में गैसेस स्टेट या लिक्विड स्टेट। और उसके बाद में हाँ, उसके बाद में परमाणु क्या होता है, इसको भी आप इजीली पढ़ सकते हैं, है ना। उसके बाद में यहाँ पर समांगी मिश्रण क्या होता है, विषमांगी मिश्रण क्या होता है, दोनों आराम से पढ़ लेंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपका द्रव्यमान तथा ऊर्जा में संबंध भी इजीली आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर विद्युत अपघटन की क्रिया विधि भी आप अच्छे तरीके से उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं अगर आया तो। उसके बाद में विद्युत अपघट्य तथा विद्युत अनअपघट्य क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस बार के लिए भी पूछा गया था पिछली बार भी, है ना, तो इस बार के लिए भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में फेराडे का नेम, प्रथम नेम भी आप यहाँ से इसको ज्ञात कर सकते हैं, W equals to Z into Q. विद्युत रासायनिक सेल क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए भी, है ना, बिल्कुल। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यानी अगर आए तो डोबेराइनर का त्रिक नेम क्या होगा, न्यूलैंड का अष्टक नेम और मेंडलीफ की आवर्त नेम, इसको भी तीनों को आराम से याद कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों मेंडलीफ की आवर्त सारणी के दोष भी इजीली आप याद कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों पी ब्लॉक के तत्व भी आप ज्ञात कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप एस ब्लॉक के तत्व भी क्या होते हैं उसको भी आप इजीली ज्ञात कर सकते हैं, है ना। आ, नीचे आ गया, हाँ, पी ब्लॉक के हो गए और यहाँ पर एस ब्लॉक के तत्व हो गए और यहाँ पर जल क्या होता है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज़ को भी आप, जल का संगठन और जल का और जल की संरचना भी आपको इजीली देख लेनी है। इनके बीच कितने डिग्री का कोण बनता है ये चीज़ भी आप देखेंगे, 104 डिग्री 3 मिनट का कोण बनता है, है ना। उसके बाद में मृदु जल तथा कठोर जल में क्या अंतर है या, या इनको स्पष्ट करो तो आप कर सकते हैं इजीली, है ना। उसके बाद में कठोर अस्थायी कठोरता क्या होती है इस चीज़ को भी दोस्तों आप परिभाषित कर सकते हैं, है ना। उसके बाद में यहाँ पर भारी जल क्या होता है इसके बारे में भी आप इजीली पढ़ सकते हैं। पीने के जल का शोधन कैसे करते हैं इस चीज़ को भी आप पढ़ सकते हैं, है ना। क्लोरीन को मिलाकर के करते हैं, मुझे मैंने जहाँ तक पढ़ा है। तो ईंधन क्या होता है, ईंधनों के वर्गीकरण कैसे होता है, ठोस ईंधन क्या होता है, द्रव ईंधन क्या होता है, गैसीय ईंधन क्या होता है, इन तीनों के बारे में इजीली आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद में प्राथमिक ईंधन क्या होता है, द्वितीयक ईंधन क्या होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए। उसके बाद में दोस्तों ज्वलन ताप क्या होता है यानी इग्निशन टेम्परेचर, है ना। उसके बाद में अगर मैं बात करूं आपसे यहाँ पर कोयला, कोयले के बारे में आप पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट है, आएगा ही आएगा इसमें से क्वेश्चन कोयले का, है ना। उसके बाद में अगर बात करूं मैं यहाँ पे आदर्श ईंधन के गुण, इजीली दोस्तों आप इसको भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर कुछ ये आई यू पी एस सी नाम है, पिछली बार भी पूछे गए थे इनमें से, इस बार भी दोस्तों आएंगे हंड्रेड परसेंट, है ना। उसके बाद में बहुलीकरण क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए, इस चीज़ को भी आप याद कर सकते हैं। पॉलीमराइजेशन, है ना। उसके बाद में यहाँ पर द्रव्यमान संरक्षण या द्रव्य की अविनाशिता का नियम को भी आप इजीली पढ़ सकते हैं। उसके बाद में स्थिर अनुपात का नियम क्या होता है इसको भी आप याद कर लेंगे, गुणित अनुपात का नियम भी याद कर लेंगे, है ना। उसके बाद में बस दोस्तों ये सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं गारंटी के साथ इस बात को कह रहा हूँ, है ना। तो मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ, मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए सभी स्टूडेंट्स के लिए इसी प्रकार की वीडियो लेकर आता रहूँगा, है ना। हाँ, आपको पीडीएफ मिलेगा दोस्तों टेलीग्राम पर, जस्ट बस आप इस वीडियो को डिस्कशन ग्रुप में जरूर डालिएगा, है ना। मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ, मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बनेगा students, God bless you, love you and take care.